आज हम जानेंगे राष्ट्रीय खेल दिवस के बारे में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? जिसका उत्तर है 29 अगस्त। प्रश्न नंबर दो, राष्ट्रीय खेल दिवस किनका जन्मदिन है? जिसका उत्तर है मेजर ध्यानचंद का। प्रश्न नंबर तीन, मेजर ध्यानचंद का जन्म कहाँ हुआ था? इसका उत्तर है इलाहाबाद। इलाहाबाद का नाम वर्तमान में प्रयागराज किया गया है। प्रश्न नंबर चार, मेजर ध्यानचंद कौन सा खेल खेलते थे? इसका उत्तर है फील्ड हॉकी। उन्होंने 1928, 1932 और 1936 में ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीते थे। इसके लिए भारत सरकार ने उन्हें पद्म भूषण के सम्मान से भी सम्मानित किया था। प्रश्न नंबर पांच, हॉकी का जादूगर किन्हें कहते हैं? इसका उत्तर है मेजर ध्यानचंद को। प्रश्न नंबर छह, मेजर ध्यानचंद ने कितने गोल बनाए थे? जिसका सही उत्तर है एक हजार से अधिक। प्रश्न नंबर सात है, हॉकी के खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? इसका उत्तर है हॉकी के खेल में ग्यारह-ग्यारह खिलाड़ियों की दो टीम होती हैं। प्रश्न नंबर आठ है, हमारे देश का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? जिसका उत्तर है हॉकी। प्रश्न नंबर नौ, मेजर ध्यानचंद राष्ट्रीय स्टेडियम कहाँ स्थित है? जिसका उत्तर है दिल्ली में राजपथ पर। यह स्टेडियम 1933 में बनाया गया और इसका नाम इरविन एम्फी थिएटर रखा गया था। इसके वास्तुकार एंथोनी एस डेमिलो थे। 1951 के एशियाई खेलों के समय इसका नाम बदलकर राष्ट्रीय स्टेडियम किया गया था। प्रश्न नंबर दस, स्टेडियम का नाम मेजर ध्यानचंद स्टेडियम कब हुआ? जिसका सही उत्तर है वर्ष 2002 में। प्रश्न नंबर 11 है, ध्यानचंद पुरस्कार कब शुरू हुआ? जिसका उत्तर है वर्ष 1991-92 में। प्रश्न नंबर 12, ध्यानचंद पुरस्कार में कितनी पुरस्कार राशि दी जाती है? इसका उत्तर है एक पदक, एक प्रशस्ति पत्र और 25 लाख रुपए। प्रश्न नंबर 13 है, भारत का सबसे बड़ा खेल रत्न पुरस्कार कौन सा है? जिसका उत्तर है मेजर ध्यानचंद खेल पुरस्कार। प्रश्न नंबर 14, ध्यानचंद पुरस्कार प्राप्त करने वाले सबसे पहले खिलाड़ी कौन थे? जिसका उत्तर है विश्वनाथ आनंद। विश्वनाथ आनंद शतरंज के खिलाड़ी हैं। प्रश्न नंबर 15 है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार कौन देता है? जिसका उत्तर है youth affairs and sports ministry. यह पुरस्कार भारत के राष्ट्रपति चयनित खिलाड़ियों को प्रदान करते हैं। धन्यवाद।